नमस्कार। Sahara निवेशकों को लेकर के Qvive नेटवर्क की जो मुहिम है वो लगातार जारी है। आज हमारी ये कोशिश है कि Sahara के ऐसे कौन से पक्ष को ध्यान में रख करके क्या किया जाए ताकि निवेशकों का पैसा अविलंब मिले। रोज रोज हम ये कोशिश कर रहे हैं आपके बीच कुछ कॉन्क्रीट बातचीत लेकर के आए, सरकार को बताएं, Sahara प्रबंधन को बताएं। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि Sahara के पास जो एसेट है उसमें कौन सा एक ऐसा एसेट है जिसको अगर Sahara बेच दे तो फौरन Sahara निवेशकों का निदान हो सकता है। आज हमारे साथ हैं ध्रुव अग्रवाल साहब, देश के जाने माने चार्टर्ड अकाउंटेंट है, Sahara निवेशकों के साथ खड़े हैं मजबूती से उनकी लड़ाई में। एक और बात मैं यहां कहना चाहूंगा कि हमारे जो निवेशक बंधु हैं, मैं जब रामलीला मैदान पे गया था उनके समर्थन के लिए, मैं उनके साथ हूं। सारे जो निवेशक बंधु हैं एक साथ रहे, तभी आपकी बात जो है सरकार भी सुनेगी और प्रबंधन भी सुनेगी। ये तो हमारी आपसे अपील है। हम मुझे ऐसा लगता है कि एमबी वैली जो दस हजार एकड़ में फैला हुआ है महाराष्ट्र में, और बहुत ही खूबसूरत जगह है वो, जिसको Sahara सबसे पहले जब सेबी ने आ, सेबी को दिया गया, काफी दिनों तक, एक साल डेढ़ साल तक की प्रॉपर्टी सेबी के कब्जे में रही। जब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद कहा गया कि आप इस प्रॉपर्टी को बेचिए, बेच करके पैसा दीजिए, और सेबी उस प्रॉपर्टी को नहीं बेच पाई। तो उस वक्त जो वैल्यूएशन था इस प्रॉपर्टी का, वो आ, मार्केट जो वैल्यूएशन है वो कितना है और सरकार का वैल्यूएशन कितना है, आज इसी मुद्दे पर बात करेंगे। और इसके अलावा क्या और भी कोई तरीका हो सकता है Sahara के निवेशकों को पैसा लौटाने का, क्योंकि बेरासी हजार करोड़ रुपए का जो डिमांड आया है उसको कैसे दिया जाए, ये इंपॉर्टेंट है। तो ध्रुव जी, हम आपसे ये जानना चाहते हैं, आप तो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, आपको क्या लगता है कि एमबी वैली का क्या वैल्यूएशन है?
देखिए, एमबी वैली का ये दस हजार छह सौ एकड़ जमीन जो कि स्क्वायर फीट में होती है छियालीस करोड़ स्क्वायर फीट, और जो मैक्स के जो रेट एमबी वैली के यहाँ चल रहे हैं वो हैं पंद्रह हजार रुपये स्क्वायर फीट।
जी, बाप रे,
यदि हजार रुपये स्क्वायर फीट से इसका वैल्यूएशन किया गया था दो हजार सत्रह में,
हम्म,
जिसको सरकार कह रही थी ये छियालीस हजार करोड़ की, छियालीस सैतालीस हजार करोड़ की, यानी उन्होंने हजार रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से रेट लगाया था।
हाँ, छियालीस सैतालीस हजार,
और जो मैनेजमेंट उस समय तीन हजार के हिसाब से डेढ़ लाख करोड़ की कह रहा था। तो आज के जो रेट चल रहे हैं लोनावाला के या एमबी वैली के, वो दस से पंद्रह हजार रुपए पर स्क्वायर फीट हैं, और कुछ प्रॉपर्टियां तो बीस हजार रुपए स्क्वायर फीट तक भी लिस्टेड हैं जो आज के डेट में।
पर स्क्वायर फीट है। हम्म हम्म
तो यदि आप दस हजार रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से यदि लगाते हो तो ये बैठता है चार करोड़ साठ लाख
हम्म
जो है ना जो है ना करोड़ रुपए।
हम्म
तो अभी
चार करोड़ साठ लाख, चार करोड़ साठ लाख,
अभी जो है ना छियासी हजार करोड़ की जगह चार लाख साठ हजार करोड़ हजार करोड़ दस हजार रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से।
चार लाख साठ हजार करोड़, अरे बाप रे। हाँ।
तो इसीलिए टसल चल रही है मैनेजमेंट और सरकार में।
हम्म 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 हम्म
सरकार उसका अधिग्रहण करना चाहती है और आ, सारा मैनेजमेंट चाहता है कि वो उसके कंट्रोल में रहे।
हम्म हम्म हम्म
उसकी अभी जो डेट लास्ट पड़ी थी नवंबर दो हज़ार तेईस में, तो उसके अंदर भी कोई फैसला हो नहीं पाया।
हम्म नहीं पाया। हाँ।
तो अभी ये जो मुद्दा है बेसिकली, क्योंकि पच्चीस हजार करोड़ रुपए के लगभग, यानी चौबीस हजार कुछ पच्चीस हजार करोड़ रुपए तो सेबी के पास है, उसमें से पांच हजार करोड़ सी आर सी एस जा रहा है और बासठ हजार करोड़ रुपए डिपॉजिटर्स का लगा हुआ है एमबी वैली में।
हम्म हम्म मैं जा रहा है। हम्म
तो एमबी वैली का जो बासठ हजार करोड़ रुपए है, लेकिन अगर उसका प्रॉपर वैल्यूएशन किया जाए तो उस हिसाब से तो सारे निवेशकों का पैसा सेफ है, सिक्योर है और एमबी वैली इसका पेमेंट कर सकती है।
हम्म हम्म
लेकिन उसके अलावा भी छह कंपनियां हैं, बहुत सारे जो क्यू शॉप के नाम से पैसे लिए गए थे, उनमें से कुछ लोगों ने वो सी आर सी एस में क्यू शॉप कन्वर्ट करा लिए थे, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारी कंपनियां, बहुत सारे क्यू शॉप के इन्वेस्टर्स हैं जिनके लिए कोई अभी तक ऐसा माध्यम नहीं है जहां वो अप्लाई कर सकें और ले सकें।
हम्म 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 हम्म
अभी कुछ लोगों ने पर्सनल लेवल पे, अभी कल ही एक ऑर्डर आया है जो कंज्यूमर कोर्ट में एक लेडी ने किया था, उसके पैसे थे तो उसमें नौ परसेंट ब्याज का कंज्यूमर कोर्ट ने साथ ही एक लाख रुपए का फाइन भी लगाया है सेबी पे कि इस तरह के जो मानसिक उत्पीड़न हो रहा है।
हम्म
तो इन सब का जो सॉल्यूशन है, और साथ ही सरकार ने जो कहा है, सरकार ने जो सी आर सी एस में जो एप्लीकेशन आई थी उन एप्लीकेशंस को रिजेक्ट करके मोस्टली एक अलग से M O C C R C S resubmit का एक पोर्टल बनाया है।
हम्म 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 हम्म
उसमें वो कहते हैं कि जिन लोगों ने उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए से कम पैसे दिए हुए, यानी बीस हजार रुपए से कम पैसे दिए हैं, वो उसको री रीसबमिट करें। लेकिन रीसबमिट में भी क्या है, पहले चार ओ टी चार नंबर का ओ टी पी वो डालें, आधार कार्ड, फिर ओ टी पी आएगा, फिर फुल नंबर डालें, फिर फॉर्म आएगा, फिर फॉर्म का प्रिंट आउट निकालना पड़ेगा, फिर उसमें फोटो लगाना पड़ेगा, फिर उसके अंदर पेन का स्कैनर करना पड़ेगा। तो ये सब भी मैं भी प्रक्रिया में जो पांच हजार से, हालांकि सरकार का कहना है जिन लोगों के पांच हजार रुपए से कम है उन सबका भुगतान अविलंब हो जाना चाहिए, लेकिन प्रक्रिया जो पांच हजार से कम वालों के लिए भी सेम है।
भोलानाथ का ब्रश कटर एक बैटरी चालित मशीन है जिसका चार्जिंग समय तीन दशमलव पाँच घंटे है। यह छह से आठ घंटे के प्रभावशाली संचालन समय का दावा करता है, जिससे यह एक बार चार्ज करने पर सोलह हजार वर्ग फुट गेहूं या चावल के खेतों को कुशलतापूर्वक काट सकता है, जबकि इसका पेट्रोल समकक्ष व्यक्ति उसी कार्य के लिए एक हजार रुपये मूल्य का पेट्रोल खर्च करता है।